ब्राडवे तो हडे विदेश जान दे सुपने अनुदेवेगा अकीकत दी उडा जाएगा यह मैं शो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि पिछले दिनों मैं बहुत सारे बच्चों से मिला हूँ जो अलिजिबल यूके के लिए हैं लेकिन जिद उस्ट्रेलिया की करते हैं जो लिजिबल अस्ट्रेलिया के लिए हैं और जिद यूके की करते हैं और कहीं न कहीं वो confused हैं या over confident हैं खासकर जिन्होंने हाल्स PT कर लिया वो सोचते हैं कि Australia हमारा होना ही चाहिए ताकि आप बहतर और अच्छा decision अपने future को लिके बना सकें और accordingly अपनी future की चीजों को plan कर सकें ताकि regular update information knowledge आपको मिलती रहे जो भी बच्चे विदेश में जाके पढ़ने की सोचते हैं इसके इलावा अगर आपके मन में कोई question है, सवाल है आप मुझे Instagram पे follow कर सकते है, message कर सकते है, revert करने की कोशिश रहेगी और अगर आप Broadway के साथ अपनी profile assessment कराना चाहते है apply करना चाहते है, services लेना चाहते है तो आप Broadway की team को call कर सकते है अपनी nearest branch में appointment बना सकते है या आप यही appointment Broadway की website पे जाके apply now का form भरके अपनी nearest branch से in touch हो सकते है अपने profiles को लेगे So UK और Australia एक अंतर सबसे बढ़ा कि UK without hours possible है without PT possible है Australia without hours या without PT possible नहीं है डुलिंगो सिर्फ UK चलेगा, Australia नहीं चलेगा Australia UK के अंदर without hours PT जा रहे हो आप fine, without English नहीं जा सकते So आपको English को justify करना है अगर कोई बच्चा यह सूचता है मुझे English बोलनी नहीं आती, समझनी नहीं आती, सुननी नहीं आती मेरे पास number है, marks है 70% English है यहां कुछ भी तो दोस्त नहीं होगा आप university की interview में stuck हो जाओगे वहीं पर आपकी story खतम हो जाएगी So knowing English is very important in UK ठीक है जी And second तरफ Australia जहां पर इसी English को साबित करने के लिए आपके पास ALS और PT दोनों acceptable है दोनों पर 100% visa success rate है कोई यहां पर difference नहीं है Canada की तरह So चाहे आपका PT में 1 module 5.5, overall 6 है Plus 2 है, perfectly fine और graduate है तो 6 each का score होना चाहिए अब बात करते है academics की, education की So UK के अंदर अगर आपका gap ज़ादा है तो आप acceptable है कोई problem नहीं है Plus 2 student भी 17, 18, 16 पास आउट भी चल जाएगा Australia के अंदर आप अगर Plus 2 के base पे apply कर रहे है तो आपकी Plus 2 20 और 21 होनी चाहिए उससे पहले का gap है तो वो trouble है, वो कहीं solution हो सकेगा कहीं नहीं हो सकेगा और solution करने की कोशिश भी तभी करें अगर आपके पास Alls for PT का score है, 6 each के equivalent Otherwise no point Graduate है, Australia के अंदर जाना चाहते हैं, आप 2019 pass out है Not a problem, बहुत कम questions पूछे जाएंगे gap को लेके बट अगर आप 19 से ज़ादा gap है आपका 2019 से पहले की graduation कर रहे है तो आपके पास proper evidence होने चाहिए कि आपने क्या job की उसकी salary का track record या कोई business किया तो उसकी income का track record proper होना चाहिए UK के अंदर आपका gap अगर 10 साल है 8 साल है, 12 साल है, 13 साल है graduate है, English का score आपके पास है, या डुलिंगो, या PT, या TOEFL है तो yes, most acceptable, कोई problem नहीं आप जा सकते हैं तो Australia और UK के अंदर अगर हम difference को एक line में define करना है easily define करना है तो ये चीज़ है, कि जिस बच्चे के पास RLs PT है और gap कम से कम है और percentage 60 से अबब है तो वो बच्चा Australia करें अगर ये चीज़ नहीं है कहीं भी गड़बड है, तो बिनावज़ा जिद ना करें आप सिरफ UK apply करें success rate दोनों countries में अच्छा रहेगा Australia में सरफ आपके साथ गलत हो सकता, UK में आपके साथ गलत नहीं हो सकता, अब वो कैसे हो सकता है UK के अंदर admission हमेशा university में होगा, अगर problem होगी तो university में case अटक जाएगा, सो agent आपके साथ ज़ादा गलत नहीं कर सकता, क्योंकि उसको भी आगे चीजें meet करनी है, लेकिन Australia के अंदर आपके साथ गलत इसलिए हो सकता है, क्योंकि वहाँ पर private colleges में cases apply हो सकते हैं, वहाँ पर colleges अलग-अलग category में divided हैं level 1, 2, 3 और जिसको शायद बहुत सारे client खुद जाके पता भी नहीं कर सकते कि level 2 है कि level 3 है या level 1 है तो यहाँ पर agent आप से इदर उदर के नाम के काम पे पैसे ले लेगा और refusal आपके हाथ में दे देगा और अपना पैसा बना लेगा, तो इस चीज़ का आपको समझना है कि Australia जितनी आप एड देखते हो उतने वीजा नहीं हो सकते वहाँ पर सिर्फ filter profile जाएगा Broadway में आप apply करते हो दोनों में से किसी में भी हम profile के according ही आपकी application लेंगे और दोनों में आप complete package के साथ apply कर सकते हो मतलब सारे पैसे रहेंगे वीजा के बाद चाहे वो fees है college university की चाहे वो embassy fees है चाहे वो insurance है और यहां कोई और miscellaneous expenses है यह सारे खर्चे वीजे के बाद आप complete service का package ले सकते हो और package complete तब ही मिलता है जब आपका profile eligible होता है और आप उसी जगह apply कर रहे होते हो जहां पर आप eligible हो अगर आप ऐसा advance fake रहे हो किसी को तो that means Australia में आप risk ले रहे हो UK में उतना ज़ादा नहीं है because यहां पर universities ने बहुत अच्छा एक filter लगा रखा है जिसको agent भी cross नहीं कर सकता तो आगे भी इस channel के जरीए आपको update करने की कोशिश रहेगी टीम से service लेना चाहते है अपने profile के बारे में बहतर जारना चाहते है टीम से contact करें Thank you Broadway तो हडे विदेश जान दे सुपने अनुदेवेगा अकीकत दी उडान